आइए चलकर जानें, क्या Alok Industry में सोमवार को फिर से अपर सर्किट लगेगा? ये तो हम नहीं बता सकते, ये तो समय ही बताएगा, पर जैसे ही इसकी फ्राइडे को मूवमेंट हुआ है, लोअर सर्किट से अपर सर्किट पर गया और वो भी तीन करोड़ शेयर हाथ एक्सचेंज से, तो उम्मीद ये हो रही है कि अभी इसमें कुछ समय और अपर सर्किट चल सकता है। आइए चलकर इसका विश्लेषण करें। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस वीडियो में, जहां हम जानेंगे Alok Industries के बारे में और समझेंगे कि अब जो पहली बार आलोक सर्किट लगा है ऊपर वाला पंद्रह दिनों के बाद, इसके बाद किन लेवल को हमको वॉच करना है ताकि इसकी आगे की समीक्षा की जा सके, आगे की स्ट्रेटजी बनाई जा सके। कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा दोस्तों आपने कितने लेवल पर आलोक को खरीदा हुआ है, ताकि हमें पता लगे कि किस लेवल पर आपकी बाइंग है, उसके हिसाब से आपको एडवाइस की जा सकती है। अब चलकर जरा समझते हैं Alok Industries ने पंद्रह सोलह दिनों के बाद जो एक अपर सर्किट लगाया है वो डेफिनेटली कुछ लोगों के पास इनसाइड इंफॉर्मेशन है जिसकी वजह से ये अपर सर्किट लगा है। अभी तक कोई पब्लिक मीडिया में, ऑफिशियल मीडिया में या एनएसई की साइट पर या बीएसई की साइट पर कोई भी कंफर्म्ड इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाई है। तो अगर आपके पास कोई र्यूमर इंफॉर्मेशन है तो प्लीज जरा इंफॉर्मेशन को आप अच्छे से समझ लीजिए कि उस इंफॉर्मेशन सही है कि नहीं है। Alok Industry की अगर बात की जाए तो Alok Industries को बहुत बड़े ऑर्डर मिले हैं पीपीई किट के एक्सपोर्ट के लिए, जो कि बहुत अच्छा एडवांटेज है और इंडिया में भी काफी यूज हो रहे हैं उसके, तो इस क्वार्टर में उनका अच्छा आउटपुट दिखाई देगा। अगर आगे बात करें, Alok Industries के पास पांच बड़े प्रोजेक्ट है बॉम्बे में आईटी पार्क के चलते हुए। हमने अपना एक न्यू आईपीओ भी लॉन्च हो रहा है जिसके लिए आपको एक वीडियो डाला है, अगर आपको देखना है तो आप उसको देख सकते हैं। रहेजा ग्रुप द्वारा एक केईआईटी प्रोजेक्ट लॉन्च किए जा रहे हैं जिसके लिए आईपीओ 4500 करोड़ का है, तो अगर आपको उसमें लेना है तो हमने उसका वीडियो डाला है आज सुबह ही, आप उसको देख सकते हैं। अब Alok Industries बहुत इनोवेटिव टेक्सटाइल ड्रिवन इंडस्ट्री है और उन्होंने बहुत जल्दी अपनी फैक्ट्री की पीपीई किट बनाने को एनेबल कर दिया है। तो ये इनोवेशन फ्रंट एंड पे लीड करते हैं, देखते हैं आप समझ जाएंगे कि फैक्ट्री लाइन को बहुत जल्दी इनोवेटिव करके उन्होंने उसको मॉडिफाई किया और उसके चेंज कर दिया पीपीई किट बनाने के लिए सात दिनों के अंदर। रिलायंस ने सैंतीस दशमलव सात प्रतिशत स्टेक लिया हुआ है इसका। अगर हम बात करें जो फ्राइडे को कारोबार हुआ है उसमें अगर आप देखें तो इन्होंने बहुत ज्यादा क्वांटिटी में बाइंग हुई है यहाँ पर। जी हाँ, करीब करीब एक करोड़ छियासठ लाख की क्वांटिटी ओपन थी इस टाइम पे यहाँ पर। और अगर आप देखें तो टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी भी करीब करीब तीन करोड़ की है। तो वो उसके हिसाब से स्टॉक काफी अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम बनाए हुए है इसने अपना यहाँ पर। अगर आगे बात की जाए Alok Industries की, जो आपका शाम का ट्रेडेड क्वांटिटी थी वो करीब करीब तीन करोड़ की थी। तो आप समझ सकते हैं जिसके पास भी इंफॉर्मेशन है, काफी पॉजिटिव इंफॉर्मेशन है उसके पास में। और ये स्टॉक जो शुरू था हुआ था पच्चीस रुपए से चलकर मॉर्निंग में ओपन हुआ पच्चीस रुपए, जो कि लोअर सर्किट था, और चलते चलते फिर वो दिन के शाम के स्तर पर सत्ताईस रुपए तक पहुंच गया। तो ये काफी मोमेंटम स्टॉक बन गया है जिसने पच्चीस रुपए से सत्ताईस रुपए सिर्फ सुबह के एक सेक्शन में ही कंप्लीट कर देता और उसके बाद पूरे दिन वो ऊपर सर्किट पे बना रहा। अब अगर हम आगे बात करें Alok Industries के लिए, तो आप क्या कर सकते हैं इस हालत में? अगर आप Alok Industries का देखें तो उन्होंने शाम को बंद होते होते भी उनके पास इक्यासी लाख ऑर्डर ओपन थे। जी हाँ, कुछ लोग ऑर्डर कैंसिल नहीं करते हैं, कुछ लोग ऑर्डर को रखे रखते हैं, सिस्टम ऑटोमेटिकली उनको क्लीन कर देता है बाद में। पर आप समझिए तीन करोड़ के आसपास जो स्टॉक ट्रेड हुए हैं, कोई आसान बात नहीं है। मैं उपेक्षा करता हूं कि काफी लोग जिन लोगों ने Alok Industry लिया हुआ है, प्लीज बताइए कितने लेवल पर लिया है, और आपको थोड़ा एटलीस्ट राहत की सांस मिली होगी, इससे काफी खुशी हुई होगी आपको कि ये ट्रेंड यहां से हो सकता है अपवर्ड कुछ टाइम के लिए चले। हम लेवल की बात करेंगे, हम सिर्फ चार्ट से बात करेंगे यहाँ पर। दोस्तों अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Please consult your financial advisor before investing and trading. अब जरा हम इसका टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, इसका देखते हैं कि टेक्निकल लेवल पर क्या पैरामीटर बन रहे हैं इसमें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मैं आप सबका स्वागत करता हूं। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यहां पर आपको मोटिवेशनल वीडियो के साथ में एजुकेशन वीडियो भी मिलते हैं और साथ में स्टॉक की लेटेस्ट बेस्ड इंफॉर्मेशन मिलती है आपको। आइए चलकर हम देखते हैं अब इसका लॉन्ग टर्म चार्ट क्या कह रहा है। उससे पहले एनएससी की बात कर ली जाए जरा। एनएससी कल फ्राइडे को मार्केट बंद होते होते नेगेटिव 21 पॉइंट बंद हुआ और बीएस जो निफ्टी है, बैंक निफ्टी जो है, वो करीब करीब 421 पॉइंट बंद रहा। बैंक निफ्टी थोड़ा कमजोर है, हमें आशंका है कि कई सारे बैंकों का हो सकता है, क्योंकि एचडीएफसी बैंक के भी आदित्य पुरी जी ने अपने 95% stocks बेच दिए हैं इस वीकेंड में, इस इस सैटरडे को रिपोर्ट फाइल की है, उसकी वजह से बैंकिंग स्टॉक पर थोड़ा और प्रेशर रहेगा। अब आगे बात करते हैं, हम लोग इसको पेड कॉल भी सर्विस प्रोवाइड करते हैं जिसके थ्रू आप निफ्टी और बैंक निफ्टी का इंट्राडे फ्यूचर में ट्रेड कर सकते हैं या फिर स्पेशली थर्सडे को एक्सपायरी डे की ऑप्शन ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। जैसी आपकी जरूरत है आप बताइएगा, कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको है तो हम इन्फॉर्मेशन आपको मेल पे भेज देंगे सारी इन्फॉर्मेशन। आइए चलकर आगे देखते हैं इसका Alok Industries का आगे क्या हो सकता है। तो अगर आप देखें, Alok Industry ने एक ड्रीम रन बनाया है। इसने जो लो लेवल है करीब करीब दो रुपए अस्सी, तीन रुपए अस्सी पैसे का, इससे चढ़ते चढ़ते कंटिन्यूअसली अपवर्ड सर्किट करते हुए, कंटिन्यूअसली अपवर्ड सर्किट करते हुए इसने 58 का लेवल पहुंचाया। और यहाँ पे मुझे काफी जो मेरे को मैसेज मिल रहे हैं, काफी लोगों ने यहाँ पे बाइंग की है 58 के आसपास या फिर 50 के आसपास बहुत लोगों की बाइंग है। आप प्लीज बताइएगा आपकी बाइंग कितने पे है दोस्तों। पर मैं समझ सकता हूं कि आज की आज जो फ्राइडे को क्लोजिंग हुई है वो थोड़ी विक्स बनाई है इसकी बॉडी ने वीकली बेसिस पे, तो ये अच्छा साइन है, एटलीस्ट आपको थोड़ा खुशी हो रही होगी। मैं समझ सकता हूं कि अच्छा अच्छा मोमेंटम बन गया है अभी यहाँ पर अगर स्टॉक को देखा जाए तो। अब चलकर हम आगे स्टॉक की समीक्षा करते हैं। तो अगर आप इसका पैराबोलिक लेवल पर चार्ज देखें, चार्ट्स देखें, तो जो इसका पहला रेजिस्टेंस आपको अब लगेगा वो अब छत्तीस से 36, 85 या 37 के आसपास लगेगा। जी हाँ, सैंतीस रुपए के आसपास इसका पहला रेजिस्टेंस होना चाहिए यहाँ पर। तो ये अगर अपवर्ड जर्नी में कंटिन्यू करता है तो हो सकता है चार या पांच दिनों में ये यहाँ पर रेजिस्टेंस को या तो रेजिस्टेंस की तरह से बिहेव करे इस पे, या फिर इसके बाद यहाँ से फर्दर डाउनफॉल शुरू करेगा। तो टाइम ही बताएगा, पर आपको नेक्स्ट लेवल जो वॉच करना है वो 37 का वॉच करना है अगर आपको देखना है यहाँ पर। अगर आपकी बाइंग इसके ऊपर की है तो आपको हो सकता है ज्यादा वेट करना पड़े, अगर आपकी बाइंग इसके आसपास की है तो आपका प्राइस एटलीस्ट हो सकता है कि इसके पास आ जाए। अब आगे बात करते हैं, जब ये डाउनवर्ड फॉलिंग चैनल बना रहा था तो इसका चैनल का काफी नैरो रेंज हो गया था और अभी इसकी जो रेंज खुली है वो 30 तक हो सकता है, 30 तक ये बाउंस करके इसके ऊपर निकलने की कोशिश करे। तो जैसा हमने बताया 37 का लेवल आपको वॉच करना है, ये क्रिटिकल लेवल होगा इस स्टॉक के लिए। अगर ये इसने इसको क्रॉस किया तो फिर हो सकता है अपवर्ड जर्नी कंटिन्यू करे, पर 37 का हमें लग रहा है कि रेजिस्टेंस यहां पर रहेगा। अगर आप सुपर ट्रेंड इंडिकेटर के हिसाब से भी चेक करते हैं तो सुपर ट्रेंड ने भी इसका जो सेल सिग्नल दिया था वो करीब 46 47 के आसपास दिया था, यहां पर देखिए आप, और अभी तक इसने सेल मेंटेन किया हुआ है। और अगर ये सुपर ट्रेंड के हिसाब से अब ये 31.79 सुपर ट्रेंड के हिसाब से काफी क्रिटिकल लेवल हो गया है। अगर ये इसको क्रॉस करता है, जैसी उम्मीद है कि दो दिन में शायद ये क्रॉस कर देगा अगर अपवर्ड जर्नी कंटिन्यू होती है। किसी के पास अगर सॉलिड इन्फॉर्मेशन है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या हो रहा है Alok Industry में, पर मेक श्योर कि आप र्यूमर इंफॉर्मेशन को ना स्प्रेड करें। अगर आपके पास कंफर्म्ड ऑफिशियल न्यूज है एनएसई या बीएसई पे लिस्टेड तो ही आप बताइएगा उसको। तो यहां पर हमारे हिसाब से ये जो 31.79 का लेवल है ये एक रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा। इसके पास इससे पहले ही शायद ये नीचे को और जाने की हो सकता है कोशिश करे, या फिर अगर इसने एक बार इसको क्रॉस किया तो 37 तक पहुंचने की उम्मीद करेगा इसका ये। आइए आगे और चलकर देखते हैं इसके और पैरामीटर के बेसिस पे। अगर आप मूविंग एवरेज के हिसाब से भी देखें तो उस हिसाब से भी ये अभी नीचे का ही पैटर्न लग रहा है। जी हाँ, जब तक ये 39 को क्रॉस नहीं करता, हो सकता है थोड़ा नीचे भी आए तब तक दो चार दिनों में, तो 37 का लेवल जो बन रहा है मोटा मोटा अगर बात की जाए इसके बेसिस पर भी, तो 37 का लेवल क्रूशियल लेवल होगा इसको क्रॉस करने के लिए। और वहां पे हो सकता है कुछ सप्लाई हो, क्योंकि कुछ लोगों ने यहाँ पे खरीदा है तो वो लोग एग्जिट करना चाहें स्टॉक से या और अक्यूमुलेट करना चाहें, जैसा भी हो, तो हमें लग रहा है कि 37 के आसपास इसकी सप्लाई होने की उम्मीद है यहाँ पर। आइए आगे चलते हैं और देखते हैं। अगर आप डेली लेवल पर देखें तो जो ये बार बनी है ये बहुत स्ट्रांग बार बनी है, और आप देखिए इस बात को समझने की कोशिश कीजिए। अगर आप आरएसआई को देख रहे हैं, जी हाँ, आरएसआई के लेवल पे अगर आप पैरामीटर देख रहे हैं तो आरएसआई ने भी इसका नीचे लेवल शुरू किया। जब ये चढ़ रहा था तो पूरा 100 के आसपास आरएसआई चल रहा था, कंटिन्यूअसली अपवर्ड स्ट्रॉ करता है तो 100 के आसपास चला गया। अब यहाँ पर जब इसने लो बनाया आरएसआई ने, वो करीब 27 23 के आसपास, 24 के आसपास लो बनाया है, जिसकी वजह से हो सकता है यहाँ पर लोअर लेवल की स्ट्रेसिंग ज्यादा हो गई है, उस वजह से भी इसने किया है। पर ऐसी उम्मीद नहीं है, हो सक-, होने को ये जीरो भी चल सकता था, ऐसा कोई, क्योंकि मोमेंटम स्टॉक है, जब चल रहा है ऊपर तो ऊपर चलेगा, जब नीचे चल रहा है तो नीचे चलेगा, उसका आप कोई गारंटी नहीं ले सकते हैं। पर यहाँ पर डेफिनेटली कोई न्यूज बेस्ड इंफॉर्मेशन है जिसकी वजह से कुछ लोगों के पास इंफॉर्मेशन है और वो लोग यहाँ पे इस लेवल पे एक्यूमुलेट किया है इस स्टॉक को।
आइए आगे चलकर हम देखते हैं अब दूसरा एंगल से। अगर हम 15 मिनट का चार्ट देखें फ्राइडे का, तो पहली 15 मिनट में ही उसने लो से अप जंप कर दिया और फिर शाम तक वो कंटिन्यूअसली अपवर्ड जर्नी में कंटिन्यू रहा। तो ये एक अच्छा साइन माना जा सकता है और मैं उपेक्षा करता हूं कि काफी सारे जो हमारे दर्शक हैं जो हमारे सुन रहे हैं इस Alok Industries के स्टॉक के विश्लेषण को, उनको थोड़ी खुशी महसूस हो रही होगी क्योंकि ये करीब 16 दिनों के बाद इसने अपर सर्किट लगाया, वरना पिछले 15 दिनों से कंटिन्यूअसली लोअर सर्किट पे लोअर सर्किट लगा रहा था और इसने फ्राइडे को भी मॉर्निंग में जो शुरू किया था वो लोअर सर्किट लगाया था। आगे हम चलकर देखते हैं जरा इसको थोड़ा सा वन मिनट चार्ट पर। अगर वन मिनट चार्ट पर देखें तो आपके पास ज्यादा टाइम नहीं था इसमें, पहली तीन मिनट के अंदर ही पूरा गेम ओवर हो गया था। लोअर सर्किट से अपर सर्किट पहली तीन मिनट में आ चुका था। तो इस वजह से अगर आप देखा जाए तो इस स्टॉक को जिसमें इतनी वॉलेटिलिटी होती है, आप देखिए कंटिन्यूअसली तीन रुपए अस्सी पैसे से ये फिफ्टी फाइव रुपीज हो गया और उसके बाद फिफ्टी फाइव रुपीज से करीब करीब लो लेवल इसका चौबीस पच्चीस के आसपास गया और उसके बाद में अभी अपर सर्किट शुरू हो गया है इसका। अब ये तो समय ही बताएगा दोस्तों अगले हफ्ते क्या अपर सर्किट कंटिन्यू करेगा, क्या थोड़ा कंसोलिडेट करेगा यहाँ पर, या फिर लोअर लेवल पे जाएगा, ये तो दोस्तों समय ही बताएगा, हम नहीं बता सकते इसके बारे में। पर हम सिर्फ चार्ट का एनालिसिस करके बोल सकते हैं कि क्या लग रहा है। जैसे हम हमेशा कहते हैं भाव भगवान है, कल डेफिनेटली लोअर लेवल से अपर लेवल जाने में इसने 10% का अप मूव दिखाया है, 10% से ज्यादा का अगर लोअर लेवल से काउंट किया जाए तो वो काफी अच्छा साइन है स्टॉक के लिए। वॉल्यूम भी रिलेटिवली अच्छा है पिछले 15 दिनों के कंपैरिजन में, एवरेज वॉल्यूम से ज्यादा है। तो इस हिसाब से ओवरऑल देखा जाए तो हो सकता है यहां पर थोड़ा सा एक ऊपर का रुझान चले जो 37 तक इस स्टॉक को ले जाने की कोशिश करेगा। जैसा हमने कहा, हमारी यहां पर बाय करने की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, हमारी पोजीशन वही बनी हुई है जो हम शुरू से लगाए रखे हैं। यहाँ पे सिर्फ हम अपना विश्लेषण दे रहे हैं जो फ्राइडे को हुआ उसकी एक्टिविटी के बेसिस पर। हमें अभी तक जैसा हमने बताया कोई कंफर्म न्यूज नहीं मिली है, तो हम उसके र्यूमर को नहीं स्प्रेड करना चाहते हैं, पर जो इसके पास भी इंफॉर्मेशन है वो डेफिनेटली उसको ये स्टॉक बेस्ड इंफॉर्मेशन पता हुई है, जिसकी वजह से 3 करोड़ शेयर हाथ एक्सचेंज हुए हैं। दोस्तों अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिएगा, कोई सुझाव हो इंप्रूव करने के लिए तो वो भी सुझाव बॉक्स में डालिएगा, कमेंट सेक्शन में डालिएगा। मैं आपका बहुत आभारी हूं आपका समय देने के लिए। मैं उम्मीद करता हूं कि आप चैनल पर सीख रहे हैं और आपको पता लग रहा है कि कैसे स्टॉक को हम खरीदना है, कैसे स्टॉक को आपको बेचना है, या फिर एटलीस्ट आपको पैरामीटर पता कर लग रहे हैं इस चैनल पर, क्योंकि हमने 100 से ज्यादा वीडियो बनाए हुए हैं। आपको आईपीओ के वीडियो मिलेंगे, आपको न्यू स्टॉक लिस्टिंग के वीडियो मिलेंगे, आपको स्टॉक रिकमेंडेशन मिलेंगी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के हिसाब से और शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के हिसाब से। जैसा हमने बताया निफ्टी और बैंक निफ्टी के फ्यूचर और ऑप्शन की हम ट्रेडिंग करते हैं। तो आपको जो चाहिए प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिएगा, हम इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करेंगे। और इसके बाद में आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो। बाय।